कौन सा ऐसा पंछी है जो उल्टा भी उड़ सकता है? तो इस प्रश्न का जवाब अपना कमेंट में लिखिएगा। नमस्ते, मैं prabhakar chaurasiya। आज का हमारा कहानी है एक मेढक की। वैज्ञानिकों ने एक शोध खोज करने के लिए एक बार एक्सपेरिमेंट किए। एक बहुत बड़ा सा एक लाए वो पॉट, भाड़ा लाए और उसमें गर्म पानी किए और उस भाड़ा को तोपे नहीं, ऊपर से ढककर नहीं रखा और उस भाड़ा में एक बैंग रखा, Frog जिसे कहते हैं। उस बेंचे को, मेढक को उसमें रखे और पानी को धीरे-धीरे गर्म करना शुरू किया। और जैसे-जैसे पानी गर्म होने लगा, वो मेढक वहाँ से निकलने की बजाय वो खुद को उस परिस्थितियों में ढालने की कोशिश करने लगा। उसने सोचा कि पानी अगर हल्का हल्का गर्म भी है तो हम इसमें से निकलेंगे नहीं, बल्कि वो सोचता रहा कि हम अपने शरीर की टेम्परेचर को उसके अनुकूल बना देते हैं। और उसने वैसा ही किया। बढ़ते बढ़ते उस टेम्परेचर को और वैज्ञानिकों ने बढ़ाया और जैसे जैसे टेम्परेचर और बढ़ने लगा, उसने अपने शरीर की ऊर्जा को और बढ़ाने लगा मेढक। उसने सोचा कि मैं इस परिस्थितियों से लड़ सकता हूँ, मेरे अंदर क्षमता है, मैं ऐसा कर सकता हूँ। लेकिन वो नहीं जानता कि रेगुलर इसकी जो तापमान है बढ़ती जा रही है और इस समस्या को वो आप नहीं सका। और उसका जो सोच था वो इतना वो मजबूत नहीं था कि वो वहाँ से उठ करके भाग सके। उसके अंदर क्षमता है ताकि वो छलांग लगाए तो उस भाड़ा से बाहर निकल सकता है। लेकिन उसका टेम्परेचर बढ़ता गया, टेम्परेचर बढ़ता गया, उसी अनुसार वो जो मेढक था अपने शरीर को उसी परिस्थिति में ढलता गया। ऐसे करते करते कुछ मिनट के बाद परिस्थितियां ऐसी आई कि वो पानी और भी ज़्यादा गर्म होने लगा और उस जो मेढक था, Frog था, उसके सहन शक्ति से ज़्यादा होने लगा। अब वो सोच रहा है कि अब इस पानी को हम नहीं सह सकते हैं, इसका सहन शक्ति करने की क्षमता, ऊर्जा, पावर उसके अंदर अब नहीं रहा, इसलिए वो अब वहाँ से निकलना चाहता है। लेकिन परिस्थितियाँ अब उसके शरीर की ऊर्जा इतना नष्ट हो चुका था कि अब उस पॉट में से, उस भाड़े में से कूद करके, छलांग लगा करके भागने की स्थिति उसमें बची नहीं है। और सोचता तो है कि मैं यहाँ से निकल जाऊं, मैं अब यहाँ से भाग जाऊं, लेकिन पछतावा भी कर रहा है कि अगर समय होते, अगर मैं यहाँ से निकल गया होता, इस परिस्थिति को अगर मैं पहले ही जान गया होता तो शायद मेरे साथ ये ऐसा दुष्कर्म नहीं होता। और वो निकल नहीं सका वहाँ से और अपने आप को उस ऊर्जा के लायक जो समझता कि मेरे अंदर क्षमता है, इस परिस्थिति को मैं संभाल सकता हूँ, यहाँ से निकल सकता हूँ, तो वो बच जाता। लेकिन कुछ मिनट बाद वो मर जाता है, वो अपना प्राण त्याग देता है। तो ऐसे ही हमें भी सीखना चाहिए अपने जीवन में। इस कथा का सार यही है कि हम भी बहुत ऐसे रोग, बीमारी, समस्या को देखते देखते हम उसको समस्या से समाधान पाने के लिए उपाय नहीं खोजते हैं, वहाँ से निकलने के लिए नहीं खोजते हैं, उसका निराकरण उसे जड़ से खत्म करने के लिए नहीं सोचते हैं, बल्कि हम ये सोचते हैं कि चलो इस परिस्थितियों को हमारे सहने की क्षमता है, हम इसको सह जाएंगे। लेकिन वही बीमारी, वही समस्या इतनी भयानक रूप ले लेती है एक दिन कि मरने के स्थिति में हम पहुंच जाते हैं। ऐसी छोटी छोटी गलतियां को हम इग्नोर कर देते हैं, नज़रअंदाज कर देते हैं, जिसकी वजह से बहुत बड़ी एक घटनाएं हमारे घर में, परिवार में, समाज में, राष्ट्र में देखने को मिल जाती है, जिसको हम सहन नहीं कर पाते हैं और अपने तो खुद गलती करते ही हैं और इस समाज को भी भुक्तभोगी बना देते हैं। तो क्या हम भी ऐसे परिस्थितियों को इग्नोर तो नहीं कर रहे हैं? तो इस कहानी से ऐसा मिलता है कि समय पर ही अगर किसी चीज़ का अगर छोटा ही है, समस्या बढ़ रहा है, तो उसे मिटाने के परिस्थिति में हमें जुटना चाहिए, उसका समस्या का समाधान में जुटना चाहिए, उसे जड़ से खत्म करने के लिए सोचना चाहिए, ना कि हम ये कहें कि छोटी मोटी समस्या है हम तो इसको सह जाएंगे, आज सह जाएंगे, पता नहीं आपका शरीर कल साथ देगा या नहीं देगा, कल आपके फैमिली आपका साथ देगा कि नहीं देगा, कल आपके ये समाज आपका साथ देगा कि नहीं देगा। इसलिए समस्याओं को, कोई भी समस्या हो, अगर छोटी मोटी समस्याएं, अगर ये समस्या विकराल रूप ले ले तो हम उस समय नहीं मिटा सकते हैं। जब आग लगे तब कुआं खोदने जाओगे क्या? तब आग नियंत्रण में आएगा? इसलिए आग लगने से पहले अपने गांवों में पानी की व्यवस्था होनी चाहिए, कुआं खोद करके पहले रखना चाहिए कि परिस्थितियां अगर विपरीत हो जाए, परिस्थितियां अगर प्रतिकूल हो जाए, तो उस समय में भी हमें बचने के लिए हर तरह से अपना सेटलमेंट, अपना मैनेजमेंट करके रखना चाहिए। इस कथा का सार यही है। इसलिए हमें अपने जीवन में भी पहले से पूर्व तैयारी करके हर चीज़ों को रखना चाहिए और समस्याओं को समय में समाधान कर लेंगे तो आने वाले दिन में हमें लड़ने के लिए सहजता मिलेगी और हम हर एक परिस्थिति से गुजरेंगे, लेकिन वहाँ से उसका समाधान निकलते हुए गुजरेंगे। इसलिए हम आपसे आग्रह करना चाहते हैं कि इस कथा का जो सार है उसे समझने की कोशिश करिए और आप लोग अगर ये वीडियो अच्छा है तो लाइक जरूर कीजिए, का अपना अपना विचार कमेंट कीजिए और इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्ते।